Touch screen classes में आपका स्वागत है। आज मैं आपको कहानी का प्लॉट, जो कि MB Hindi का है, Subsidiary का है, जिसका एग्ज़ाम 10 तारीख को होने वाला है 2022 में, तो उसका मैं आपको लेकर आया हूँ। ये लेक्चर 3 है। कहानी का प्लॉट, कहानी का सारांश अपने शब्दों में लिखिए। कहानी का प्लॉट जो है, कहानी का लेखक कौन है, तो इनके लेखक आचार्य शिवपूजन सहाय हैं, और जो कि सुदूर देहांत के एक अनामित गांव की काल्पनिक कहानी का प्लॉट तैयार किया है। मतलब ये कहानी आपकी काल्पनिक है, मनगढ़ंत की गई है, हाथ से मतलब काल्पनिक बनाई गई है, और वो भी अनामित, बिना नाम का गांव का है। इस अनामित गांव में दो भाई रहते हैं। बड़ा भाई दरोगा था और छोटा भाई बेरोजगार था। बड़े भाई की कमाई बड़ी थी और छोटे उनकी कमाई पर मौज मस्ती कर बेरोजगार युवक की शाही जिंदगी जी रहा था। दरोगा जी को एक घोड़ी थी। आपसे पूछा जाएगा दरोगा जी को क्या थी, एक घोड़ी थी। अपने विशेष गुणों के कारण उन्हें बड़ी प्यारी थी। कहानीकार के शब्दों में घोड़ी बारूद की पुड़िया थी। तो यहाँ पे जो घोड़ी क्या थी, बारूद की पुड़िया, जो दरोगा साहब की थी। बड़े बड़े अफसर उस घोड़ी की दरोगा जी से अपने कब्जे में करना चाहते थे, पर किसी को कुछ ना किसी को कुछ न चली। दरोगा जी ने सबको नींबुआ नून चटाया दिया। नतीजा यह हुआ दरोगा जी की तरक्की नहीं हुए, वे नौकरी की पूरी अवधि तक दरोगा के दरोगा ही बने रहे। पर इतने में भी संतुष्ट थे, क्योंकि उनके पास क्या थी, प्यारी घोड़ी जो थी। अब दरोगा जी मस्त मिजाज और बहुत खर्चीले थे। उन्होंने अपनी ज़िंदगी भर जो कुछ कमाया वो अपनी ज़िंदगी में ही फूंक डाला। मतलब इन्होंने सेविंग नहीं किया था। रिक्त हस्त होकर दरोगा जी स्वर्ग सिधार गए। मतलब हाथ में कुछ पैसा नहीं रखा और वे दरोगा जी क्या किए, स्वर्ग सिधार गए। आर्थिक स्थिति इतनी दयनीय हो गई कि मरणोपरांत दरोगा जी का श्राद्ध होना भी मुश्किल हो गया। मतलब इतना खर्च होता था कि उसकी श्राद्ध होना भी मुश्किल हो गया। इस गाढ़े समय में घोड़ी ने अपने प्यार की कीमत चुकाया। अच्छी खासी रकम लेकर मुंशी जी ने एक अंग्रेज अफसर को हाथ घोड़ी बेचकर बड़े भाई का श्राद्ध कार्य संपन्न किया। तो यहाँ पे मुंशी जी उनका छोटा भाई है जो बेरोजगार की तरह उनके पैसों से घुमा फिरा करता था, इधर मौज मस्ती करता था, तो उसका नाम मुंशी जी है। उन्होंने इनके श्राद्ध के लिए घोड़े को क्या किया था, बेच दिया था, और वो भी एक अंग्रेज अफसर हो। घोड़ी ने दरोगा जी के नमक का मूल्य चुका दिया और वफादारी अदा की। कहानीकार के शब्दों में दरोगा जी ने अपने ज़माने में मुंशी जी ने खूब घी के दिए जलाए थे। दरोगा जी के ज़माने में मुंशी जी खूब घी के दिए जलाए थे। गांजे से बढ़िया से बढ़िया इत्र मिलाकर पीते थे। चीलम कभी ठंडी नहीं होती थी। एक जून बत्तीस बटेर और चौदह चपाटियाँ उड़ा जाते थे, किंतु जब बहिया बढ़ गई जब तब चारों ओर उजाड़ नजर आने लगे। दरोगा जी के मरते ही सारी अमीरी घुसर चली। चीलम के साथ साथ चूल्हा चक्की भी ठंडी हो गई। जो जीभ एक दिन बटेर तथा शोरबा सुरकती थी वह अब सड़ा सड़ा कर मटर का सट्टू सरपोटने लगी। चपाटियाँ चबाने वाले दांत चंद चने चबा कर दिन गुजारने लगे।
दरोगा जी के ज़माने में जब मुंशी जी के पांचों उंगलियां घी में थे, उनके चार लड़के पैदा, सॉरी पांच लड़के पैदा हुए थे। आपसे पूछा जाएगा मुंशी जी के टोटल कितने लड़के थे? पांच लड़के। पांचों की अकाल अवकलित हो गई थी, मतलब पांचों की मृत्यु हो गई थी। कोई भोगने वाला नहीं रहा था। बुढ़ापे में जब उनके दोनों पांव दरिद्रता में फंस गए, तब कोढ़ की खाज के एक लड़की पैदा हो गई। जब मुंशी जी अब बूढ़े हो गए थे, तब जाके एक लड़की का क्या हुआ था? जन्म हुआ था। और उस लड़की का नाम कहानीकार ने क्या रखा है? भग जोगनी। वह बहुत खूबसूरत थी। उस इत, वह इतनी खूबसूरत थी कि उसका मेंशन करना, उनके उनके लिखना बहुत कम हो जाएगा। वह मुंशी जी को अनुपम सुंदरी अभागिन लड़की थी। जन्मते ही उसकी माँ मर गई। जैसे वो भगजोगनी का जन्म हुआ, उसकी माँ क्या हो गई? मर गई। अब केवल घर में मुंशी जी और भगजोगनी किसी तरह मांगते खाते पली बढ़ी, किसी तरह मांग तांग के ये पली बढ़ी। बारह वर्ष की अवस्था में कमर में पतला सा चिथड़ा मात्र लपेटे रहना उनके मानो नियति बन गई थी। भगजोगनी के विवाह की समस्या दीन दुनी विकराल होती जा रही थी। जैसे जैसे बड़ी हो रही थी, इसके विवाह की समस्या वैसे बढ़ती थी। मुंशी जी के बुढ़ापे बढ़ते बुढ़ापे के दिन उनके अंधकार ढकेले जा रहे थे। बहुत हाथ पांव मारने के बाद इकतालीस से बयालीस चार के अधेड़ विधुर से भगजोगनी का क्या हो गया? विवाह हो गया। तो आपसे पूछा जाएगा विवाह, भगजोगनी का विवाह किसके साथ हुआ था? तो भगजोगनी का विवाह इकतालीस से बयालीस साल के अधेड़ के साथ हुआ था। और इस समय भगजोगनी की उम्र कितनी थी? बारह तेरह साल। इस प्रकार किसी तरह भगजोगनी की डोली उठी, लेकिन साल भर के अंदर ही उसके पति की अर्थी उठ गई। साल भर के अंदर भगजोगनी को वैद्य झेलने का विवश होना पड़ा। भगजोगनी की खिलती हुई जवानी ने उसे पुनः विवाह करने के लिए मजबूर कर दिया। भगजोगनी का पुनः विवाह हुआ, लेकिन सामाजिक मान्यता के विरुद्ध अपने सौतेले बेटे से। चूँकि भगजोगनी जिस इकतालीस से बयालीस साल के बूढ़े अधेड़ से विवाह किया था, उसका एक बेटा पहले से उसकी पहली पत्नी का रह चुका था, और वही पत्नी, वही बेटा जो भगजोगनी के उम्र के आसपास था, तो उसके मरने के बाद, उसके पिता के मरने के बाद उसी से ये शादी क्या कर लेती है, जो कि समाज के क्या होता है, विरुद्ध होता है। तो कहानी का प्लॉट शीर्षक कहानी में लघु कलेवर में विराट है। इस कहानी के कथाकार कहानी में विस्तृत आयाम है। इसमें यह हमको देखने को मिलता है कि फिजूल खर्ची के दुष्परिणाम, दहेज प्रथा का दानवी रूप, मानव की अर्थलोलुपता, अनमेल विवाह, इसके परिणाम विधवा विवाह और पारिस्थितिक विशेष सामाजिक धार्मिक मान्यता का उल्लंघन जैसे गंभीर समस्या को एक साथ रेखांकित किया गया है। यह शाह जी की निजी विशेषता है, जो शिव पूजन शाह है, उन्होंने अपने कहानी में ये मेंशन किया है। तो ये थी शिव पूजन सहाय की कहानी और कहानी का नाम था कहानी का प्लॉट। तो ये बहुत अच्छी कहानी में से एक है। तो आप लोग इस कहानी को ध्यान से सुन लिए हैं और एक दो बार सुन लीजिए, कहानी याद हो जाएगा। फिर उसके बाद ऑब्जेक्टिव पर चलेंगे। पहले भी कहानी आप सुनते रहिए, एक दो वीडियो को तीन चार बार सुनते जाइएगा तो आपको कहानी याद हो जाएगा। तो फिर ऑब्जेक्टिव का भी आपको कर दिया जाएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.
और हाँ, एक दिन में कम से कम तीन वीडियो अपलोड करने तक नोटिफिकेशन जाता है, और तीन से सॉरी एक चौबीस घंटे में तीन वीडियो से अपलोड करने पर नोटिफिकेशन जाता है और चौथा वीडियो अपलोड करने पर उसका नोटिफिकेशन बंद हो जाता है। इसलिए आप लोग चेक करते रहा कीजिए, क्योंकि अब इस चैनल पे आपका जो है लगातार वीडियो अपलोड होता रहेगा। के एस आर एम फैमिली के द्वारा बोलने पर आज वीडियो यहाँ पे अपलोड किया जा रहा है आप लोगों के लिए। ओके, तो नोटिफिकेशन बंद हो जाता है चौबीस घंटे में अगर तीन वीडियो से आप ज़्यादा अपलोड करते हैं तो नोटिफिकेशन बंद होता है। इसलिए आप लोग यहाँ पे आके इस चैनल पे आके देख लिया करो कि कोई वीडियो अपलोड हुआ है कि नहीं हुआ है। Thank you.